अगर आपके पास एक टाइम टेस्टेड स्ट्रेटेजी है, उसके ऊपर बने रहना, चाहे आपकी पोजीशन आपके फेवर में हो, चाहे आपके अगेंस्ट में हो, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। देखिए, जब भी हम कोई पोजीशन ले और वो हमारे फेवर में हो, उस समय अपनी स्ट्रैटेजी पे विश्वास रखना और अपनी स्ट्रैटेजी पे बने रहना बहुत आसान होता है। पर बाय चांस आपकी पोजीशन आपके अगेंस्ट जाए, उस समय अगर आप अपनी स्ट्रैटेजी में बने रहेंगे तभी रेगुलरली मार्केट से कुछ ना कुछ कमा पाएंगे। इस एक इंपॉर्टेंट लर्निंग के साथ आज के एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले मार्केट के आज के मूवमेंट, चार इंपॉर्टेंट शेयर्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट शेयर्स है, उसी के साथ साथ मेटल्स पे क्या आउटलुक है डिटेल में डिस्कस करेंगे आज के इस एपिसोड में। मेरा नाम है Anant Ladha, C F A, C A, C F P, L L B। इससे पहले कि हम वीडियो स्टार्ट करें, अगर अभी तक आपने open for all free Telegram join नहीं किया है, सीधा टेलीग्राम पे जाके Invest Aaj For Kal सर्च करिएगा, आपको ये चैनल मिल जाएगा। वन लाख थर्टी थाउजेंड से ज्यादा मेंबर्स इसका पार्ट बन चुके हैं, लगे यूजफुल तो आप भी इसका पार्ट बन सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं अनंत का फंडा का पहला पार्ट, जिसका नाम है मार्केट टुडे। सबसे पहले इंडेक्स के ऊपर नजर डालते हैं। सेंसेक्स 1.74% पॉजिटिव, 50,000 के लेवल के बहुत पास जा चुका है। Nifty 1.67% पॉजिटिव, 50 डेज मूविंग एवरेज के ऊपर निफ्टी जा चुका है। बैंक निफ्टी 4% के आसपास पॉजिटिव, बैंक निफ्टी में काफी स्ट्रॉन्ग बाउंस आया, लेड बाय पीएसयू बैंक और लेड बाय एसबीआई हम बोल सकते हैं। मिड कैप इंडेक्स 1.84% पॉजिटिव, काफी strong bounce mid cap index में भी आ चुका है। एडवांस डिक्लाइन रेशियो की बात करें तो 1200 के आसपास शेयर एडवांस हुए, जिसके अगेंस्ट 550 के आसपास शेयर डिक्लाइन हुए। एक काफी स्ट्रॉन्ग और हेल्दी एडवांस डिक्लाइन रेशियो हम इसे बोल सकते हैं। सेक्टर्स की बात करें तो PSU bank, private bank, financial sectors के साथ साथ मेटल्स ने बहुत अच्छा बाउंस किया। काफी लोगों का ये डाउट होगा कि अनंत, क्या मेटल की वापस से नई रैली स्टार्ट हो गई है या फिर ये एक शॉर्ट टर्म बाउंस है। देखिए, अभी जो ये बाउंस आया ना, ये वही बाउंस है जो हमारी बात भी हुई थी कि ढाई दिन बाद कुछ ना कुछ बाउंस आना या फिर मैक्स टू मैक्स पांच दिन बाद कुछ ना कुछ बाउंस आना एक्सपेक्टेड होता है। तो ढाई दिन के बाद एग्जैक्टली इसमें बाउंस आया। क्या बाउंस सस्टेन होकर नई रैली की तरफ जाता है या फिर मार्केट इसको जस्ट एक डेड कैट बाउंस जैसे ट्रीट करता है, वो हमें समझना पड़ेगा। पर अगर आपके मीडियम टर्म पोर्टफोलियो का पार्ट है मेटल्स, तो वहां पे हमें बिल्कुल भी टेंशन की बात नहीं होती है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। गलती से भी मीडियम टर्म पोर्टफोलियो के मेटल्स को निकाल दिया तो काफी दिक्कत हो सकती है। आप देखिए सिर्फ एक दिन का बाउंस और मेटल्स, जैसे कि टाटा मेटालिक्स की बात करूं तो 10% से ज्यादा पॉजिटिव, इस तरीके से स्ट्रॉन्ग बाउंस हमें मेटल्स में मिला है। आने वाले समय में भी रहेगा। ये सिर्फ ढाई दिन के बाद वाला बाउंस है या फिर एक सस्टेन करने वाली नई रैली है, वो तो हमें टाइम ही बताएगा। हमें एटलीस्ट ढाई दिन के बाद के बाउंस को सस्टेन करना इंपॉर्टेंट होता है, जो हमें आने वाले कुछ दिनों में पता चल जाएगा। अभी दोनों ही चीजें ओपन है, दोनों ही साइड्स ओपन है। वीक सेक्टर्स की बात करें तो मीडिया, फार्मा, एफएमसीजी और कंजम्पशन आज थोड़े से वीक रहे। मार्केट के मूवमेंट के ऊपर नजर डालें तो गैप अप ओपनिंग के साथ निफ्टी ओपन होता है 14,756 पे, लो बनाता है 14,725 पे। जहां ओपन हुआ वहीं पे लो बनाया और सीधे नाक की सीख में ऊपर की तरफ जाता गया। हाई बनाया 14,938 का और उसी के साथ साथ क्लोजिंग हुई है 14,923 की। एक अच्छी क्लोजिंग हम बोल सकते हैं, पर जिस तरीके की रैली यहां पे आई है, अगर हमें थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग पे ध्यान लगाए तो एज सच कोई टेंशन की बात नहीं होती है। इसी के साथ साथ अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे, जिसका नाम है F I Is and D I Is action.
एफआईआईज ने आज 2200 करोड़ के आसपास की सेल करी है और डीआईज ने 1900 करोड़ के आसपास की परचेस करी है। नेट में नेट सेल्स का फिगर इतना बड़ा नहीं है तो कोई टेंशन की बात नहीं है। एफआईएस की जो रेगुलर सेलिंग हो रही है ना, वो मेजरली हेज फंड्स के द्वारा हो रही है। वो जो लॉन्ग टर्म एफआईएस इंडिया में आए हैं उनकी तरफ से सेलिंग नहीं है, हेज फंड्स के द्वारा सेलिंग हो रही है। देखिए, हेज फंड्स का ना सिंपल सा दाव है, जहां पे उन्हें इमीडिएटली अपॉर्चुनिटी मिलेगी वहां पे वो शिफ्ट करने की कोशिश करते हैं। अभी सिर्फ इंडिया से ही नहीं, सारी की सारी डेवलपिंग इकोनॉमी से थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग हो रही है और ये पैसा धीरे धीरे शिफ्ट हो रहा है कमोडिटी बेस्ड इकोनॉमीज में, कमोडिटी बेस्ड कंट्रीज में। ये हमें समझना पड़ेगा। पर क्या ये जो लॉन्ग टर्म एफआईएस इंडिया में आए थे वो भी भाग रहे? ऐसा अभी तक मुझे पर्सनली बिल्कुल भी साइन नहीं मिल रहा है। इसी के साथ साथ चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है व्यूअर्स क्वेरी। सबसे मेजर क्वेरी आज के दिन आ रही है प्रॉफिट बुकिंग से रिलेटेड। देखिए, प्रॉफिट बुकिंग ना अपनी पोजीशंस में उसी समय किया जाता है जिस समय मार्केट काइंड हो, मार्केट रैली दे रहा हो, जैसा आज का दिन था या फिर जैसा कल की ओपनिंग रहने की एक्सपेक्टेशंस है। जब मार्केट अच्छा होता है ना, उसी समय हमें थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग करनी हो अपनी शॉर्ट टर्म पोजीशंस में, या फिर बोल दिया जाए पोजिशनल पोजीशंस में जिसमें 15% के ऊपर का गेन आ रहा हो या 10 से 20% के बीच के हम गेन में हो, तो एज सच कोई दिक्कत की बात नहीं होती। इसके कहने का सबसे मेन कारण यह है, देखिए जब मार्केट अच्छा होता है ना, प्रॉफिट बुकिंग उसी समय होती है। इस कंसेप्ट को हमेशा ध्यान रखिएगा। जिस दिन मार्केट थोड़ा सा खराब होता है या मार्केट कुछ मजे लेने के मूड में होता है, उस समय तो हम सिर्फ स्टॉप लॉस हंटिंग को बचाने की कोशिश करते हैं, अपनी पोजीशंस को साइज में रखने की कोशिश करते हैं। इसीलिए जिस समय मार्केट अच्छा हो, अगर हमें थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग करने की इच्छा हो तो हम करने में दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इस पॉइंट का ध्यान रखिएगा। अभी भी मार्केट वापस से ऐसे पॉइंट पे कि जहां पे अगर हम थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग करें तो कोई टेंशन की बात नहीं है। अभी भी general market trend up trend में है, पर क्योंकि वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन डेज का काउंट 3 हो चुका है, इसीलिए छोटी मोटी प्रॉफिट बुकिंग या अपनी पोजीशंस को कंट्रोल में रखने में एज सच कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जो होने वाला है सबसे इंपॉर्टेंट। शुरू करते हैं स्टॉक्स इन फोकस। अगर अभी तक आपके पास डीमैट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में डीमैट अकाउंट ओपनिंग्स और प्राइवेट चैनल पर जुड़ने का प्रोसेस मिल जाएगा, वरना लगे यूजफुल तो आप ज्वाइन बटन मेंबरशिप भी कंसिडर कर सकते हैं। देखिए, जिस समय मार्केट काइंड हो, मार्केट पोजीशंस बनाने की अपॉर्चुनिटी दे रहा हो, उस समय मौके पे चौका मारना जरूरी होता है। एक एग्जांपल देने की कोशिश करता हूं। जैसे ही आज के दिन मार्केट ओपन हुआ था और सस्टेन किया था अपने लो को, मैंने पर्सनली जो प्राइवेट Telegram Channel है उसमें सात स्टॉक बैक टू बैक सात स्टॉक पुशअप करे थे कि ये इंपॉर्टेंट शेयर है जो रडार पे आप इधर चेकआउट कर सकते हैं। दो स्टॉक तो दस परसेंट से ऊपर, बालकृष्णा, एचएफसीएल दस दस परसेंट के ऊपर रहे, बाकी भी सारे स्टॉक्स तीन परसेंट से लेकर छह परसेंट तक ऊपर रहे। इसी तरीके से हमें यूज करना होता है। जो कल के लिए सबसे इंपॉर्टेंट स्टॉक होने वाला है वो है एसबीआई। 395 तक का मोमेंटम बड़े ही आराम से आ सकता है। अगर किसी को आज के दिन BTST buy today sell tomorrow करना था तो सबसे अच्छा शेयर हो रहा था एसबीआई।
एक इंपॉर्टेंट डिस्क्लोजर है, मेरे पास पर्सनली नीचे के लेवल से पड़े हैं जिसको मैं आराम से होल्ड कर रहा हूं। अगर प्रॉफिट बुकिंग करनी है तो 395 के आसपास एक पहला लेवल होता है जहां पे हम प्रॉफिट बुकिंग पे नजर लगा सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शेयर जो हम टिकर टेप ऐप पे देखेंगे, ये ना बड़ा ही मजेदार शेयर हो सकता है, नाम है गैलेक्सी सर्फेक्टेंट। जब ये 2800 के आसपास था, अनंत का फंडा में रेगुलरली डिस्कस हुआ था और बात भी हुई थी कि जब भी ये 3000 को क्रॉस करेगा बड़े मोमेंटम के साथ ऊपर जा सकता है। आज जैसे ही इसने 3000 को क्रॉस किया 3100 तक पहुंच चुका है। बाय चांस भी 3050 तक मिल जाए, जिसकी गुंजाइश मुझे तो अभी कम ही लग रही है, तो वापस इसमें री एंट्री लेना बनता है, वरना सीधे मोमेंटम की बात करें तो 3300 तक का मोमेंटम कभी भी इसमें आ सकता है, स्पेशल रडार का शेयर हो जाता है। ये एक पोजिशनल शेयर यहाँ पे होने वाला है, एटलीस्ट हम 2 से 3 दिन 4 दिन तक की इसमें पोजीशंस को माइंड में रखते हुए इसमें यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शेयर होने वाला है GMM Pfaudler. Again important disclosure, 4000 के लेवल के नीचे अनंत का फंडा में रेगुलरली डिस्कस हुआ था, उसी के साथ साथ मेंबर्स को और प्राइवेट टेलीग्राम पे तो एक डेमो ट्रेड भी दे रखी है। पर जैसे ही ये शेयर 4800 को क्रॉस करता है, जिसके चांसेस बने हुए हैं, बड़े मोमेंटम के साथ ऊपर जा सकता है। अपनी स्क्रीन पे अगले 3 से 4 दिन के लिए इसको रखना इंपॉर्टेंट हो जाता है। लास्ट इंपॉर्टेंट शेयर होने वाला है प्योर ट्रेडिंग बेस्ड शेयर जिसका नाम है एनएमडीसी। कभी भी 188 को क्रॉस करता है तो हम ट्रेल कर सकते हैं 194 से लेके 192 तक के लेवल आराम से आ सकते हैं। एक बार 194 क्रॉस हुआ तो 200 तक भी इसको टच करने में दिक्कत नहीं आनी चाहिए। पर यह प्योर ट्रेडिंग का स्टॉक है, ये हमें समझना पड़ेगा। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है general market trend. General market trend अभी भी अप ट्रेंड में है। वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन डेज का काउंट 3 हो चुका है, इसलिए अगर हमारी इच्छा हो थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग करने में कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब चलते हैं फाइनल सेक्शन पे जिसका नाम है एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम टुमारो's मार्केट। सबसे पहले कॉल का highest open interest 15,000, second highest open interest 14,800 और थर्ड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 15,500 पे। जो मेजर रेजिस्टेंस आने वाला है 15,000 से लेके 15,100 की रेंज है। काफी मेजर रेजिस्टेंस होगा। अगर इसको पार करके ऊपर एक दिन भी सस्टेन करता है तो एक बड़ी रैली के लिए निफ्टी तैयार हो जाएगा। पर I personally believe यहां पे एक बार रेजिस्टेंस फेस करना और यहां से थोड़ा सा पलटी लेना ऑलमोस्ट सर्टन हो सकता है। अगर पुट की बात करें तो highest open interest 14,000, second highest open interest 13,500 और थर्ड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 14,500 पे जो इमीडिएट और मेजर सपोर्ट आ रहा है वो आ रहा है 14,650 से लेके 750 की रेंज। अगर बैंक निफ्टी की बात करें, जैसे कि हमारी बात हुई थी कि 32,500 के ऊपर एक बड़ी रैली आ सकती है, मार्केट ने वैसा ही किया। अब मेजर सपोर्ट होने वाला है 32,500 से लेके 33,000 की रेंज और रेजिस्टेंस होने वाला है 34,000 से 34,100। पुट कॉल रेशियो 1.40 पे पहुंच चुका है। कभी भी कल या परसों में 1.60 के ऊपर जाए तो वहां पे कूल ऑफ आना ऑलमोस्ट सर्टन हो जाता है। एटलीस्ट निफ्टी में 100 से 150 200 पॉइंट का कूल ऑफ वहां पे हमें मिल सकता है। अब निफ्टी की बात करें, कल के दिन ओपनिंग ठीक ठीक रहने की एक्सपेक्टेशंस है, पर कल का दिन आज के दिन जितना स्मूथ होगा मुझे पर्सनली अभी तो नहीं लग रहा। थोड़ी बहुत अगर कल प्रॉफिट बुकिंग आनी हुई स्पेशली 15,000 के आसपास तो आ सकती है, तो इसलिए हमें रेडी रहना चाहिए। अगर मार्केट ने 15,050 के ऊपर की क्लोजिंग दी, जब भी दी काफी स्ट्रांग हो जाएगा, पर एक बार वापस से प्रॉफिट बुकिंग का सीन बन सकता है, उसके लिए हमें रेडी रहना जरूरी है। अगर आपके पास स्ट्रॉन्ग शेयर्स है और अच्छे लेवल पे ले रखे तो एज सच कोई दिक्कत नहीं है, पर जहां पे भी आपको डाउट है, थोड़ा सा भी शक शंका दुविधा है, वहां पे थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग करने में कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कल का दिन आज के दिन जितना स्मूथ रहना थोड़ा सा डिफिकल्ट होने वाला है, कुछ हिकअप्स वहां पे मिल सकते हैं। कभी भी पुट कॉल रेशियो 1.60 के ऊपर जाए, कल जाए या ना जाए, पर परसों जाने के चांसेस बढ़ जाएंगे। अगर गया तो वहां पे कूल ऑफ आना ऑलमोस्ट सर्टन हो जाता है। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन क्लिक नहीं किया तो कोई इंपॉर्टेंट वीडियो मिस हो जाएगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। Happy investing and I will see you very soon. सारे के सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स, चाहे वो सेशंस के हो, चाहे हमारी टीम से कनेक्ट होने के लिंक हो, चाहे डीमैट लिंक्स हो, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे।